हेलो दोस्तों, क्या हालचाल। आज आपके लिए लेके आ चुका हूं Vivo X100 Pro 5G smartphone और इसकी डिजाइन देख सकते हो काफी ज्यादा मजेदार है। इसका कैमरा बिल्कुल डीएसएलआर कैमरा को भी टक्कर दे देता है। क्या आपको पता है जितनी कमाल की इसकी डिजाइन है ना, उससे कई गुना ज्यादा मैं आज आपको इस स्मार्टफोन के कमाल धमाल Hidden Features बताने वाला हूं, टिप्स एंड ट्रिक्स से। अगर आपने इसको खरीद लिया या फिर खरीदने की सोच भी रहे हो ना, तो आप खुद बोलोगे भाई मजा आ गया और सारे पैसे वसूल है। स्मार्टफोन के अंदर आईफोन की तरह वॉइस आइसोलेशन का ऑप्शन मिलता है। जैसे आप ट्रैफिक में फंसे हुए हो और आपके बैकग्राउंड के अंदर बहुत ज्यादा शोर शराबा हो रहा है और आपको कॉलिंग हो जाती है या फिर कॉल वगैरह करते हो तो बैकग्राउंड में जो भी नॉइस है वो बिल्कुल क्लियर कर देगा और जिससे भी बात कर रहे हो उसको एकदम सही आवाज सुनाई देगी। तो ये सेटिंग ऑन करने के लिए आपको जाना होगा मोबाइल की सेटिंग में, फिर शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी के ऊपर क्लिक करना है और इसके अंदर आने के बाद में नीचे स्लाइड करके वॉइस आइसोलेशन का ऑप्शन मिलेगा जिसको ओपन करना है। फिर देख सकते हो यहाँ पर आप जो भी एप्लीकेशन से कॉलिंग करते हो वो आपको शो हो जाएगी। फोन के ऊपर क्लिक करके ऑलवेज ऑन कर देना है। अब आप बैकग्राउंड के अंदर बिल्कुल भी विदाउट नॉइस के कॉलिंग कर पाओगे। स्मार्टफोन के अंदर आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। सिंपल आपको आना है डायलर के अंदर, थ्री बटन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर कॉल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा जिसके अंदर जाने के बाद में कॉल रिकॉर्डिंग्स के ऊपर क्लिक करके ऑल कॉल रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली कर देना है। फिर एग्री के ऊपर क्लिक करना है और इसका फायदा क्या है, वीवो का खुद का डायलर मिलता है जिसमें आप कॉल रिकॉर्डिंग को मैनुअली या ऑटो कॉल रिकॉर्ड करते हो तो किसी से भी बात कर रहे हो उसको पता नहीं चलेगा, अनाउंस नहीं होता है कि call recording has been start. क्या आप भी स्मार्टफोन को सिंपल कुछ इस तरीके से लॉक कर देते हो, लेकिन इस स्मार्टफोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में न्यू न्यू फीचर्स मिलते हैं जो आप लॉक स्क्रीन के ऊपर सेट कर पाओगे। बस सिंपल आपको पहले तो मोबाइल की सेटिंग में आना है, यहाँ पर नीचे स्लाइड करने के बाद में लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करना है। इसमें देख सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिलेगा जिसके अंदर आने के बाद में आपको यहाँ से ऑन कर कर इसके ऊपर क्लिक करना है और इसकी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में तो न्यू न्यू इफेक्ट देखने को मिलता है। ये क्या होता है, सिंपल आपको यहाँ पर अप्लाई करना है जो भी इसमें से आपको अच्छा लगे। ये वाला काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है, इसको मैंने अप्लाई किया और स्मार्टफोन को जब भी लॉक करूंगा तो देख सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में कुछ इस डिजाइन के अंदर इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे। और भी इस स्मार्टफोन में काफी अच्छे अच्छे एनिमेशन मिल जाते हैं। नीचे आने के बाद में पर्सनलाइजेशन क्लॉक मिलती है जो आप लॉक स्क्रीन के ऊपर सेट करके टाइम देख सकते हो और उसके अंदर बैटरी के परसेंटेज और डेट एंड टाइम भी बता देगा। ऐसे यहाँ पर आपको काफी कमाल के अट्रैक्टिव एनिमेशन भी मिल जाते हैं जो आप लॉक स्क्रीन के ऊपर सेट कर सकते हो। इतना ही नहीं, इसमें अगर आप सिंपल वॉच भी सेट करना चाहते हो एज के अंदर तो कर सकते हो और उसका कलर भी चेंज कर पाओगे, जैसे कि कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। और बैक आने के बाद में आप अपना खुद का नेम भी टैप कर सकते हो, जैसे इंटर द टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, मैंने साजिद नेम टैप कर दिया, इसकी साइज को इधर स्लाइड करके बड़ा कर सकता हूँ और नीचे आने के बाद में इसका कलर भी मैं चेंज कर पाऊंगा, डुअल कलर भी इसमें दे सकता हूं और कुछ इस तरीके से स्मार्टफोन लॉक होने पर देखने को मिलेगा। बैक आने के बाद में आपको कुछ इस तरीके से कमाल के फीचर्स को और ऑन कर देना है। लॉक स्क्रीन एंड सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगे तो ये तो यहाँ पर आपको कस्टम लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। लॉक स्क्रीन के ऊपर आप डेट एंड टाइम को कैसे सेट करना चाहते हो वो यहाँ से सेट कर सकते हो। और ये आईफोन की तरह फीचर्स देखने को मिलता है, जैसे कि आप कुछ इस तरीके से टाइम एंड स्टाइल को फॉन्ट में चेंज कर पाओगे और उसके कलर को भी चेंज कर सकते हो, जैसे कि कुछ इस तरीके से मैं ग्रीन कर देता हूँ या फिर ये वाला कर देता हूँ। ये वाला काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है और इसको कलर कॉन्ट्रास्ट भी दे सकते हो। फिर यहाँ पर आने के बाद में आप इस तरीके से कस्टमाइज करके अप्लाई करोगे तो स्मार्टफोन को जब भी लॉक करते हो तो कुछ इस तरीके से आपको वॉच एंड टाइम देखने को मिलेगा। इसी setting lock screen and wallpaper के अंदर आपको नीचे स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ का ऑप्शन मिलता है, ये तो जरूर ऑन कर लेना, चारों मोड आपको ऑन कर देने। फिर देखोगे डबल टैप करते ही स्मार्टफोन लॉक हो जाएगा और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले इस तरीके से शो होगी तो और कमाल का फीचर्स लगेगा। डबल टैप करते ही स्मार्टफोन को ऑन भी कर सकते हो। स्मार्टफोन को और स्मार्ट बनाने के लिए आपको जाना होगा मोबाइल की सेटिंग में, फिर नीचे स्लाइड करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डायनेमिक इफेक्ट, इसके ऊपर क्लिक करना है और एम्बिएंट लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, जिसको आप यहाँ से ऑन कर सकते हो। म्यूजिक को ऑन कर देना है, इनकमिंग कॉल ऑन कर देना है, नोटिफिकेशन। अब इसमें क्या होगा, जब भी इनकमिंग कॉल या कोई नोटिफिकेशन आता है तो आप लाइट इफेक्ट के ऊपर क्लिक करके लाइट को सेट कर सकते हो। ऐसी लाइट आपको एज के अंदर देखने को मिलेगी, जैसे ये वाली ब्लू हो गई, ये हो गई, या फिर ये जो भी लाइट अप्लाई करोगे वो कुछ इस सेकेंड के अंदर आपको यहाँ पर अप्लाई होती हुई दिखाई देगी एनिमेशन के साथ में। और सेम नोटिफिकेशन में भी ऐसी चार लाइट मिल जाती है जिनको आप सेट कर सकते हो। और गाइज ये काफ़ी ज़्यादा स्मार्टफोन को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाती है। इसमें आपको बहुत सारे एनिमेशन मिल जाते हैं। होम स्क्रीन ट्रांजिशन एनिमेशन, जैसे कि यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हो तो ऐसा एनिमेशन मिलेगा जिसको चेंज कर सकते हो। बैकग्राउंड के अंदर आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन मिलता है। ये स्मार्टफोन इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट के साथ में जैसे कुछ ऐसे एनिमेशन में शो होगा आपको जब भी अनलॉक करते हो तो, लेकिन उसको चेंज करके आप ऐसा एनिमेशन डाल सकते हो, फिर अप्लाई कर देना है। और एक चीज़, फिंगरप्रिंट आइकॉन का एनिमेशन भी मिलता है, जब भी अनलॉक करते हो तो ऐसा एनिमेशन मिलता है, लेकिन उसको चेंज करके ये कलरफुल भी बना सकते हो। फिर आपको ऐसा शो होगा लॉक स्क्रीन के ऊपर। नीचे आने के बाद में इस स्मार्टफोन को जब भी चार्ज करते हो तो लॉक स्क्रीन पर आपको ऐसा एनिमेशन मिलता है, लेकिन उसको चेंज करके ये कर सकते हो, कलरफुल कर सकते हो, अलग अलग स्टाइल में दे सकते हो। ये देख सकते हो कितना अमेजिंग है। फिर आपको अप्लाई कर देना है, बैक आना है और भी काफ़ी सारे बहुत सारे एनिमेशन मिल जाते हैं इस स्मार्टफोन में। यूएसबी, जब, जब भी स्मार्टफोन को चार्ज लगाते हो या फिर यूएसबी यूज करते हो तो नीचे की साइड में ऐसा एनिमेशन मिलेगा जिसको आप चेंज कर सकते हो, ये वाला लगा सकते हो, ये वाला काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। बैक आना है, स्क्रीन ऑफ ऑन ऑफ का एनिमेशन मिलता है। तो इस स्मार्टफोन में कुछ इस तरीके से स्मार्टफोन को लॉक करते हो तो सिंपल ऑफ हो जाती है, लेकिन उसको चेंज करके आप ये वाला दे सकते हो, जैसे कि इस तरीके से ऑन और इस तरीके से ऑफ होगी। फिर अप्लाई करके दिखा देता हूँ। अब स्मार्टफोन को मैं लॉक करता हूँ तो ऐसे ऑफ होती है, ऐसे ऑन होती है। और मैंने ऑलवेज ऑन डिस्प्ले लगा के रखा है तो स्मार्टफोन और भी ज़्यादा मज़ेदार लगेगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ में। गाइज स्मार्टफोन को एक हाथ से यूज कर रहे हो और नोटिफिकेशन ड्रॉअर को नीचे लाना है तो या तो आपको दूसरा हाथ यूज में लेना होता है या फिर कुछ इस तरीके से यूज में आएगा, लेकिन इसको एक मजेदार सेटिंग से आप इस तरीके से स्लाइड करके भी नीचे ला सकते हो।
और एक चीज़ बता देता हूँ, इधर की तरफ स्लाइड करते हो तो यहाँ पर आपको क-, ये गूगल डिस्कवर पेज मिलता है, जिसमें कभी-कभार गलत फोटोज, गलत न्यूज़ भी आ जाती है। तो इसको हटाने के लिए बस आपको दोनों सेटिंग करने के लिए होम स्क्रीन पर टैप करना है, होम सेटिंग में जाना है, गूगल डिस्कवर को बंद कर देना है, फिर नीचे आना है, swipe down on home screen का ऑप्शन मिलेगा जिसमें नोटिफिकेशन सेंटर को क्लिक कर देना है। अब आप देखोगे इसमें वन हैंडेड यूज कर रहे हो तो इधर से हल्का सा स्लाइड करते ही ये नीचे आ जाएगा नोटिफिकेशन ड्रॉअर, और ऊपर करके स्लाइड कर सकते हो। और जो गूगल डिस्कवर पेज था वो यहाँ से हट चुका है। बहुत सारे भाइयों के सवाल होते हैं इसमें एनएफसी मिलता है या नहीं, तो मैं आपको बता देता हूं इसमें एनएफसी का सपोर्ट बिल्कुल है और वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट मिल जाता है। जैसे आपने अभी वाईफाई कनेक्ट करके रखा है और अपने दोस्त को डेटा शेयर करना चाहते हो बिना वाईफाई के पासवर्ड बताए, तो आप अपने स्मार्टफोन को हॉटस्पॉट ऑन देकर इसमें वाईफाई से डायरेक्ट है जो डेटा ट्रांसफर कर सकते हो और वाईफाई टेथरिंग का हॉट सपोर्ट मिल जाता है, बिना वाईफाई पासवर्ड बताए डेटा शेयर कर पाओगे। गाइज इस स्मार्टफोन में आप एक साथ में दो दो एप्लीकेशन कौन कौन सी चला सकते हो, यानी दो दो फोन पे, दो दो व्हाट्सएप पे, तो ये देख सकते हैं अपन। यहाँ पर आपको आना होगा मोबाइल की सेटिंग में, ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है, फ़ोन क्लोन के ऊपर क्लिक करोगे तो देख सकते हो फेसबुक हो गया, नेटफ्लिक्स, फ़ोन पे, स्नैपचैट, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, इन सभी एप्लीकेशन को आप डुअल कर सकते हो। फ़ोन पे को जैसे मैंने डुअल किया है तो इसके अंदर दो दो फ़ोन पे आ चुके हैं, अलग अलग अकाउंट से दो दो फ़ोन पे यूज कर पाओगे। इस स्मार्टफोन में अगर आपको कोई व्हाट्सएप पर मैसेज करके डिलीट फॉर एवरीवन करके डिलीट कर देता है तो फिर भी आप पता लगा सकते हो उसने आपको क्या मैसेज किया था। बस एक सेटिंग ऑन कर लेनी है जिसके और भी फायदे हैं। जैसे आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन आए हुए रहते हैं और आप उनको एक साथ में क्लियर ऑल कर देते हो, बाद में पता लगाना होता है कोई काम का नोटिफिकेशन तो नहीं था। तो इसके लिए बस आपको इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है इस तरीके से, फिर यहाँ पर मैनेज के ऊपर क्लिक करना है और नोटिफिकेशन हिस्ट्री को ऑन कर देना है। अब आपको बैक आ जाना है, जो भी मैसेज या नोटिफिकेशन क्लियर कर देते हो और बाद में पता लगाना होता है तो उसके लिए नीचे स्वाइप करके हिस्ट्री का ऑप्शन मिलेगा जिसको आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको मैसेज और शो हो जाएगा कि कौन सी एप्लीकेशन से नोटिफिकेशन आया था और कितनी बजे आया था। अगर आप इस स्मार्टफोन में कोई भी एप्लीकेशन हाइड करना चाहते हो, ऐप लॉक करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। मोबाइल की सेटिंग में जाना है, प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो app lock, app hiding, app pinning का ऑप्शन मिलता है। तो जैसे कि मैं ऐप हाइड का ऑप्शन करके दिखा देता हूँ, बस इन चारों में से एक बार आपको सेटअप करना होगा, तीनों के अंदर यही पासवर्ड सेम काम आ जाएगा। तो मैंने इनको यहाँ पर सेटअप कर दिया। दो क्वेश्चन के आंसर देने, वो किस लिए, ये आपको याद रखना होगा। जब आप ये पासवर्ड भूल जाते हो ऐप लॉक, ऐप हाइड का, तो इन क्वेश्चन का आंसर देकर आप फॉरगेट कर सकते हो। अब जो भी एप्लीकेशन हाइड करना चाहते हो उसके लिए इसको ऊपर टैप करके दोनों को ऑन कर देना है। अब जैसे मैं फेसबुक को हाइड कर देता हूँ, इसके ऊपर क्लिक किया, कंफर्म किया, अब आपको बैक आ जाना है। यहाँ से देख सकते हो फेसबुक हाइड हो चुकी है। अब ये आपको कहाँ पर शो होगी, इसके लिए टू फिंगर से ऊपर स्लाइड करना है, जो भी पासवर्ड आपने वेरीफाई किया था वो वेरीफाई कर देना है और जो भी एप्लीकेशन हाइड की थी वो शो हो जाएगी। है ना गाइज कमाल की ट्रिक्स, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और इसी के अंदर आपको ऐप पिनिंग का ऑप्शन मिलता है, जिसको आपको यहाँ पर आकर ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में बेसिकली स्मार्टफोन के ऊपर लॉक होना चाहिए। और इसमें क्या होता है, जब भी आपको कोई फ्रेंड वगैरह मोबाइल लेता है कि तेरे मोबाइल में कुछ देर के लिए कॉलिंग करनी है, कैमरा ओपन करना है, तो आप चाहते हो कि यार उसको मैं कैमरा तो ओपन करके दे देता हूँ, लेकिन साइड में जाकर वो बैक आकर अपने स्मार्टफोन में कोई और डेटा वगैरह ना यूज कर ले। तो इसके लिए जो भी एप्लीकेशन देना चाहते हो उसको लॉक कर सकते हो ऐप पिनिंग को ऑन करने के बाद में। अब जैसे मैंने यहाँ पर कैमरा को ओपन किया, इसके अंदर बैक आ जाना है, थ्री बटन के ऊपर क्लिक करना है, इसके आइकॉन के ऊपर क्लिक करके पिन कर देना है। अब वो अगला बंदा जिसको भी स्मार्टफोन दे रहे हो वो कैमरा को यूज तो कर सकता है, लेकिन कैमरा से बैक बाहर नहीं आ पाएगा। अगर आपको बैक आना है तो three button and back button को एक साथ में प्रेस करना है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा तो वो भी कर सकता है, लेकिन वो करेगा तो स्मार्टफोन डायरेक्ट लॉक हो जाएगा। स्मार्टफोन के अंदर मजेदार स्मार्ट स्लाइड बार मिलता है। जैसे मैं गैलरी के अंदर हूँ, इधर की तरफ स्लाइड करोगे तो यहाँ पर आपके सामने एप्लीकेशन आ जाती है, जिनको आप डायरेक्टली कुछ इस फ्लोटिंग विंडो की तरह ओपन कर सकते हो स्मॉल विंडो में। और इसके अंदर एक चीज़ बता देता हूँ, जो भी फेवरेट एप्लीकेशन इसमें आपको सेट करनी है तो इसके ऊपर क्लिक करना है और डायरेक्ट आप उसको यहीं से अटेंड कर पाओगे। और मजेदार चीज़ तो यह है कि वीएन एप्लीकेशन को भी इसमें फ्लोटिंग विंडो में ओपन कर सकते हो। ये स्मार्ट बार स्लाइड बार अगर आप ओपन करना चाहते हो तो इसके लिए आपको जाना होगा मोबाइल की सेटिंग में, यहाँ पर आपको नीचे स्लाइड करना है। स्लाइड करने के बाद में इसके अंदर एसेसिबिलिटी के ऊपर क्लिक करना होगा, शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी नीचे आ जाना है और इसमें आपको देखने को मिलेगा स्मार्ट स्लाइड बार, जिसको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में चाहे आप कोई भी एप्लीकेशन में हो, इधर स्लाइड करके डायरेक्ट उन एप्लीकेशन को फटाफट ओपन कर सकते हो। फिर यहाँ पर जो भी काम या सर्च करना है वो करके यूज इस तरीके से बैक कर पाओगे। गाइज इस स्मार्टफोन में जैसे सेट करोगे तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी, बस उसके लिए सेटिंग ऑन करनी होगी। और स्मार्टफोन को वन हैंडेड यूज करना चाहते हो या फिर इस स्मार्टफोन में वीडियो कॉल के अंदर अच्छा दिखना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। बस सारी सेटिंग एक ही जगह पर मिल जाएगी। मोबाइल की सेटिंग में जाना है, शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी के ऊपर क्लिक करना है। इसके अंदर आने के बाद में आपको पहले तो मैं बता देता हूँ, वन हैंडेड स्मार्टफोन को एक हाथ से यूज करने के लिए इसको यूज करने ओपन कर देना है, ऑन कर देना है। फिर इधर स्लाइड करके वापस स्लाइड करोगे तो देख सकते हो वन हैंडेड यूज करने के लिए स्क्रीन साइज छोटी हो चुकी है, स्मार्टफोन को आसानी से एक हाथ से यूज कर पाओगे। वापस यहाँ पर टैप करके नॉर्मल कर सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूँ, स्मार्टफोन के अंदर अगर आप वीडियो कॉल करते हो उसमें अच्छा दिखना चाहते हो, मतलब स्क्रीन टोन अच्छी होनी चाहिए, तो इसके अंदर आना है शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी के अंदर नीचे स्लाइड करना है, face beauty for video call का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर आपको क्लिक करके इसको ऑन कर देना है। जैसे मेरे स्मार्टफोन में अभी वीडियो कॉल करने के लिए फोन एप्लीकेशन है, व्हाट्सएप या दूसरी एप्लीकेशन रखूंगा तो उसके अंदर भी इसको ऑन कर सकता हूं इन एप्लीकेशन के अंदर वीडियो कॉल के अंदर।
इसमें आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में जैसे मैं इसमें आपको बता देता हूँ फ्लैश लाइट का ऑप्शन। पहले तो आपको किसी का भी कॉल आता है उसमें फ्लैश लाइट ऑन करना चाहते हो तो इनकमिंग कॉल के अंदर जाकर इसको ऑन कर देना है और आपको यहाँ पर स्लाइड करना है। स्लाइड करने के बाद में क्विक एक्शन का ऑप्शन भी मिल जाएगा और भी काफ़ी सारे ऑप्शन इसमें देखने को मिलते हैं। क्विक एक्शन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर मैं इसके बारे में और बता देता हूँ। जैसे स्मार्टफोन आपका लॉक है, लॉक होने के बाद में आप ये बटन दबा के रखोगे तो स्मार्टफोन की फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। और इस स्मार्टफोन के अंदर जैसे मैंने आपको बताया था कि shake to turn on the flash light का ऑप्शन मिलेगा, यानी स्मार्टफोन को सेक करते ही फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। ये सेटिंग ऑन करने के लिए आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में, शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी के ऊपर क्लिक करना है, फिर स्मार्ट मोशन का ऑप्शन मिलेगा जिसको ऑन कर देना है। अब देखोगे स्मार्टफोन को सेक करते ही इसकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इस स्मार्टफोन में बैटरी के परसेंटेज शो नहीं हो रहे। अगर आप चाहते हो बैटरी के परसेंटेज शो हो या फिर बैटरी की स्टाइल को भी चेंज करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। बस सिंपल आपको मोबाइल के सेटिंग में जाना है, बैटरी के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको नीचे स्लाइड करने के बाद में देखने को मिलेगा बैटरी स्टाइल एंड परसेंटेज। इसमें अभी do not display है तो यहाँ पर डिस्प्ले आउटसाइड करोगे तो आउटसाइड में बैटरी के परसेंटेज शो हो जाएंगे। और बैटरी को स्टाइल को चेंज करना चाहते हो तो वर्टिकल से अभी लैंडस्केप में हो चुकी है बैटरी की डिजाइन, और सर्कल क्लिक करोगे तो राउंड सर्कल में शो होगी। जितनी बैटरी होगी उतना डार्क होगा, वापिस से यहाँ पर नॉर्मल हो जाता है। जैसे कि चार्ज वगैरह लो होता है तो वहाँ पर डार्कनेस हट जाएगी। इसके बाद में आपको बैक आना है। इसमें और भी मज़ेदार फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे। इस स्मार्टफोन में एक परसेंट बैटरी रहती है तो आप बैटरी सेवर को ऑन कर देते हो तो इसको पंद्रह मिनट तक चला सकते हो बिना ऑफ किए, यानी कि कॉलिंग के लिए, टेक्स्ट के लिए, इमरजेंसी के लिए बेस्ट फीचर्स मिल जाता है। इसी के अंदर बैटरी के अंदर आपको बैकग्राउंड के नीचे यहाँ पर बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग का ऑप्शन मिलेगा, जिसके अंदर रिवर्स वायरलेस चार्ज को ऑन करके आप दूसरे स्मार्टफोन जो वायरलेस वाला चार्जर स्मार्टफोन सपोर्ट करता है उसको चार्ज करवा सकते हो इस स्मार्टफोन से। और यहाँ पर आपको बैटरी का बैटरी कैपेसिटी भी शो हो जाएगी, अभी हंड्रेड परसेंट है तो बैटरी लेवल भी चेक कर पाओगे।
सबसे पहले मैं इसके कैमरा के फीचर्स बता देता हूँ। इसके अंदर ओपन करते ही स्नैपशॉट का ऑप्शन मिलेगा, नाइट कैमरा मिलता है जिसमें वाइड एंगल कैमरा से लेकर आप इसके अंदर बाई हंड्रेड एक्स तक जूम कर सकते हो नाइट कैमरा में भी। और ये सबसे मजेदार कैमरा है इसका पोर्ट्रेट कैमरा, जिसके अंदर आपको लेंस देखने को मिलते हैं अलग अलग, जिसमें हंड्रेड एम एम तक फोटो क्लिक कर सकते हो, डिटेल देख सकते हो यहाँ पर कितनी कमाल की मिलती है। एक चीज मैं आपको इसमें बता देता हूँ, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो इसमें तीन से चार इफेक्ट मिलते हैं ये वाले एम एम के साथ में, जिसमें आप बैकग्राउंड के अंदर कुछ इस डिजाइन में फोटो क्लिक कर पाओगे और फोटो के अंदर आप इसमें हंड्रेड एक्स तक जूम कर सकते हो। भाई इसकी डिटेल तो बहुत ज्यादा मजेदार है। और इसमें आपको एक लेंस का ऑप्शन मिलता है जिसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पर वीवी टेक्सस नेचुरल फोटो भी क्लिक कर सकते हो। और मैक्रो कैमरा के लिए एक काफी बेस्ट चीज है, आप इतनी दूर से भी इसमें मैक्रो कैमरा में फोटो क्लिक कर पाओगे, जिसकी डिटेल काफी गजब की देखने को मिलती है। वीडियो कैमरा के अंदर आप इसमें स्टेबलाइजेशन को ऑन कर सकते हो और हाईएस्ट क्वालिटी एट के तक रिकॉर्ड कर सकते हो थर्टी एफ पी एस के साथ में।
और सिनेमेटिक वीडियो का ऑप्शन मिलता है जिसमें 4.3x यानी 100 mm के साथ में फोटो क्लिक कर पाओगे। और एक चीज बता देता हूँ, मोर कैमरा के अंदर आने के बाद में ये सारे मोड्स मिल जाते हैं, high resolution, panorama mode, ultra HD, slow motion, time lapse, ये सभी। अगर आप इसमें पोर्ट्रेट में बेस्ट फोटो क्लिक करना चाहते हो तो आउटडोर के अंदर आपको पोर्ट्रेट कैमरा ओपन करना है। इसमें आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये इन एमएम के अंदर फोटो क्लिक करके यूज करना, और जैसे ही आप इसमें अपर्चर के ऊपर क्लिक करते हो तो ये जायज के इफेक्ट भी मिल जाते हैं। तो रियली इसका पोर्ट्रेट कैमरा तो काफी गजब का है। और इसमें स्मॉल विंडो का ऑप्शन भी मिल जाता है, जैसे आप दो एप्लीकेशन को एक साथ में यूज कर सकते हो, दो दो एप्लीकेशन में एक साथ में वर्क कर पाओगे। मैंने यूट्यूब को ओपन किया, थ्री बटन के ऊपर क्लिक करना है, इसके आइकॉन के ऊपर क्लिक करते हो तो स्मॉल विंडो का ऑप्शन मिलेगा जिसको ऑन कर देना है। आप देख सकते हो यूट्यूब कुछ इस साइज में ओपन हो चुका है, जिसको कस्टमाइज करके छोटा बड़ा करके स्क्रीन पर कहीं पर भी सेट कर सकते हो। और नीचे की साइड में आप अदर एप्लीकेशन को यूज कर पाओगे, जैसे मैंने कैमरा को यूज कर पा रहा हूँ। तो इस तरीके से आप दो दो एप्लीकेशन को एक साथ में यूज कर सकते हो, व्हाट्सएप फेसबुक को भी एक साथ में यूज कर पाओगे। नॉर्मल करना है तो इसके ऊपर टैप करके क्रॉस कर देना है। तो गाइज ये थे इस स्मार्टफोन के कमाल धमाल Hidden Features. वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट मजेदार वीडियो में। इसके बारे में कुछ और जानना चाहते हो तो कमेंट कर सकते हो।